इस पेज को सब्सक्राइब करो और यहां का घंटी का आइकन है नहीं घंटी बजा दो ठीक है साड़ा बहुआ यहां सुनते रो नमस्ते अंकिल मैं बोले हूँ अंकिल जी नमस्ते अंजी कौन जी मैं बहुआ बोले हूँ आपसे दो मिनट चाहिए थे कई लोगों को फोन लगा रहा था उनको में यह बात समझा रहा था उनको यह बात समझ में नहीं है मैं सुचा आप समझदार होंगे तो आप समझ लेंगे आप ही किफायदे की बात है अब आजारी मेरी आप फोन पे हैं आजी आवाज तो आ रही है लेकिन आपने फोन क्यों किया मेरे पास वही कह रहा हूं एक मिनट लगेगा आपको जानते हैं नहीं बहुत लेकिन अगर आपको किसी ने बोला या अगर आपको परसनली खुद अपनी इज़त मिटी में मिल तो गर्मी में मिलाना अरे तुम पागल वागल हो गया मैं बता रहो क्यों क्योंकि गर्मी में अगर इज़त मिटी में मिलाओगे तो उसके बाद बरसात होगी भैसा बाबा जारी है सुनो इजज़त मिट्टी में मिलाया गड़मी में फिर बरसात हुई तो उस इज़त को पानी मिल गया इज़त सिंच गई इज़त का पौधा निकला पौधे का पेड़ बना वही पेड़ लोगों को चाया देगा उसी चाय के नीचे बैठ के लोग पत्ते खेलेंगे पत्ते क्यों गहलेंगे मेरे पेड़ के नीचे के बताओ इज़त का वैसे भी आपने मिला दिया है तो उसके पेड़ के नीचे सत्संग थोड़ी होगा पत्ते ही खेलेंगे लोग अबगल पंती फीर ही जितने लोग शाया देगा उसमें फूल निकलेंगे पेड में फल निकलेंगे पेड में पत्तिया होंगी लगडी निकलेर इन Kim हम तुम्हारे डीर के आपके रिखे मतलब पीठ पे ए पिषी थोड़े नीचे बिठ से थोड़े निची यही हां दीक कमर से थोड़े नी चली मरत श्यकी गेंच're ंपर ऑप अचां कमण बेखक कमण फे डाइब त punching zone जूट गई गया क मैं कुछ सुनना नहीं चाहता ना आप ऐसे घटिया बात कर रहे हो इजद मिट्टी में जरूर विलेगे आपकी सुनना ही नहीं है हम कितने लोग अच्छा चार लोग सुनेंगे तो जाउंगे आप वही 4 लोग तुम्हारी वोल के आपने तेरी नहीं तुम्हारी वला है यानि दुस्मनी पिजद हैं अप तेरी पर आ गया रखेए फोन बात नहीं करनी नहीं नाइब सुनना मेरे को बता हूँ अब 93.5 रेलेफम बताते लो सड़ी बजाते लो बता हूँ अब